नमस्कार दोस्तों, मैं पप्पू सर आपके अपने यूट्यूब चैनल PS Tricky Classes में स्वागत है। दोस्तों अभी का ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही रहे हैं। इस वीडियो में BTSC ANM 10709 पोस्ट के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं। तो दोस्तों एक नोटिस सोशल मीडिया पे वायरल किया जा रहा है, जिसमें बताया जा रहा है जो BTSC ANM 10709 पोस्ट के नियमावली में चेंज हो सकती है। तो दोस्तों ये नोटिस क्या है, इससे पहले हम आपको एक वीडियो बना के बता दिए थे जो सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा नोटिस जारी किया गया था। स्टेप बाय स्टेप करके लगभग ग्यारह साढ़े ग्यारह मिनट का वीडियो हम आपको बना के पूरे समझा दिए थे। फिर भी अभी स्टूडेंट के मन में काफ़ी सवाल है, सर जो 2018 के नियमावली पर BTSC ANM 10709 पोस्ट की वैकेंसी जारी किया गया, क्या इस नियमावली में चेंज हो सकती है, क्या कुछ अपडेट निकल के आ रही है, सारी जानकारी वन बाय वन करके डिटेल्स में बात करने वाले हैं। और आज के डेट में पटना हाईकोर्ट की तरफ से एलपीए को लेकर क्या अपडेट निकल के आ रही है, सारी जानकारी वन बाय वन करके डिटेल्स में बताने वाले हैं। इसलिए यह वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जो BTSC ANM 10709 पोस्ट का फॉर्म भरे हैं और चाहते हैं COUNSELING के आधार पर वैकेंसी क्लियर हो, तो बिना स्किप के वीडियो को पूरा देखिएगा। इससे पहले हमारे चैनल पर अपने चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन ऑन करिएगा डेली बेसिस ऐसे वीडियो पाने के लिए। दोस्तों वीडियो में बने रहिए। चलिए बिना समय के बाद वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और VIRAL NOTICE के सच्चाई बता रहे हैं, आप लोग वीडियो में बने रहिए। दोस्तों इस नोटिस के बारे में हम आपको अच्छा से जानकारी दे दिए हैं, अलग से एक वीडियो बना के भी हम आपको समझा दिए, फिर भी स्टूडेंट के मन में सवाल ही है जो सर BTSC ANM 10709 पोस्ट की वैकेंसी 2018 के नियमावली पर जो जारी किया गया, क्या उसमें चेंज हो सकती है, क्योंकि लोग गलत तरीका से इस नोटिस को बता रहे हैं। तो हम पहले भी बता दिए, देख लीजिए क्या लिखा हुआ, फिर से बताते हैं। बिहार तकनीकी सेवा आयोग अधिनियम 2014, बिहार अधिनियम 13 2014 की धारा 14 की उपधारा फर्स्ट, देख लीजिए धारा 14 की उपधारा फर्स्ट के अधीन प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए बिहार तकनीकी सेवा आयोग चयन प्रक्रिया नियमावली 2018 में संशोधन हेतु 2018 जो नियमावली है उसमें संशोधन हेतु बिहार सरकार निम्नलिखित संशोधन नियमावली बनाती है। आपके सामने हम लिखा हुआ देख लीजिए, संक्षिप्त नाम, विस्तार और आरंभ। फर्स्ट देख लीजिए, यह नियमावली बिहार तकनीकी सेवा आयोग चयन प्रक्रिया संशोधन नियमावली दो, 2024 कही जाएगी। अब देखिए यहाँ पर कहा क्या सकता है, देखिए यहाँ पर लोग गलत कैसे इसको बता रहा है। यहाँ पे कह रहा है जो 2018 नियमावली था, अब वह 2018 नहीं, इसमें जो है संशोधन किया गया है और शक्ति का प्रयोग किया गया। देखिए यहाँ पे आपके सामने में लिखा हुआ है, ठीक है, अधिनियम 2014, बिहार अधिनियम 13 2014 की धारा 14 की उपधारा फर्स्ट से जो है शक्ति का प्रयोग करते हुए 2018 का जो नियमावली पहले था, जो 2018 के नियमावली पर वैकेंसी जारी किया जाता था, अब उसको जो है चेंज कर दिया गया। अब वह 2018 की नियमावली नहीं कहलाएगा, अब कहलाएगा, ठीक है, संशोधन नियमावली 2024, ठीक है। और इसको लोग गलत तरीका से ये बता रहा है, जो ये नियमावली 2018 है तो इसमें जो भी वैकेंसी निकल के आया है उसमें संशोधन किया जा सकता है, जो कि ये गलत है। आप अच्छा से पढ़ लीजिए, अगर पढ़े लिखे हैं तो आप अच्छा से पढ़िए क्या कह रहा है। जो 2018 नियमावली था अब उसको चेंज के 2000 चेंज करके 2024 नियमावली बना दिया गया है, क्योंकि अब दो हज़ार चौबीस में जो भी वैकेंसी निकल के आएगी उसमें हर चीज़ हो सकता है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं। हम इसमें आपको बता भी दिए और इसमें स्पष्ट रूप से ये लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर, बिहार तकनीकी सेवा आयोग चयन प्रक्रिया नियमावली 2018 के नियम 8 के 3 का प्रतिस्थापन, देख लीजिए बदल के क्या क्या दिया गया है। इसमें यह स्पष्ट रूप से कहा गया है, हम आपको नीचे बता दिए हैं, जो वैकेंसी जिस नियमावली पर जारी किया जाता है उसी नियमावली पर क्लियर होगा, स्पष्ट रूप से ये लिखा हुआ है। चलिए आगे हम आपको बता देते हैं, देख लीजिए पूरे तो हम आपको जो है पढ़ के पूरा हम आपको समझा भी दिए, हर चीज़ हम कर दिए हैं। फिर भी अगर बहुत सारा स्टूडेंट के मन में अभी भी डाउट है तो डाउट है तो उसके लिए हम हैं, क्योंकि आपके भाई हमेशा आपके लिए तैयार रहता है, इसीलिए टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है सो हम आपको बताते, ये तो हम आपको बता ही दिए, पढ़ के हर चीज़ बता ही दिए। और जो चाह रहा है जो 2018 के नियमावली पर जो वैकेंसी निकल के आई BTSC ANM 10709 पोस्ट का, उसमें चेंज होगा, उसमें कोई चेंज नहीं होगा, कोई चेंज नहीं कर सकता। ये बात आप हमसे लिख लीजिए 100%। इसलिए कोई बता रहा है वो गलत बता रहा है, आपको जो है गलत न्यूज़ देखना ही नहीं है। हम कितना बार आपको समझा दिए, हर चीज़ समझा दिए, इसलिए आपको गलत न्यूज़ देखने की आवश्यकता नहीं। इसको पूरा हम पढ़ के आपको बता दिए हैं, समझा भी दिए हैं, इसलिए थोड़ा भी आपको पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। कौन क्या कह रहा है नहीं कह रहा है उस पर आपको ध्यान नहीं देना है। इसको अच्छा से पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ऊपर में ही हम आपको पढ़, हाँ जी, पढ़ के बता दिए, समझा दिए हैं, इसलिए थोड़ा भी आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। इसको पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। देख लीजिए यहाँ पर ये लाइन देखिए, ये लाइन यहाँ पर देखिए, चयन प्रक्रिया संशोधन नियमावली 2024 कही सकेगी, कही जा सकेगी। यहाँ पर देखिए इसका विस्तार संपूर्ण बिहार राज्य में होगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए तीसरा में क्या है, यह राजपत्र में इसके प्रकाशन की तिथि से प्रवृ-, ठीक है, प्रवृत्त होगी। अब देखिए यहाँ पर क्या स्पष्ट रूप से इस लाइन को आप पढ़िए, अगर आपको समझ आ रहा है और अच्छा से पढ़े लिखे तो इस लाइन को आप पढ़िए अच्छा से। कहता है यह राजपत्र के, देखिए यहाँ पर राजपत्र में इसके प्रकाशन की तिथि से प्रवृत्त होगी। कहने का मतलब यही हो, जब प्रकाशन जो तिथि है उसी तिथि के बीच आप संशोधन कर सकते हैं, उसके अलावा आप संशोधन नहीं कर सकते। स्पष्ट रूप से यहाँ पर लिखा हुआ देख लीजिए। जो ये नियमावली 18 तारीख के जो है जारी किया गया है सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा, इसमें स्पष्ट रूप से आप लिखा हुआ है। तो कौन क्या कह रहा है नहीं कह रहा है उस पर आपको विश्वास नहीं करना है क्योंकि सब गलत न्यूज़ देता है सोशल मीडिया पर, आपको भी पता होना चाहिए। और देख लीजिए स्पष्ट रूप से लिखा हुआ रहा 2018 के नियमावली पर जो वैकेंसी BTSC ANM 10709 पोस्ट के आया है, इसको कोई नहीं चेंज कर सकता और ये 2018 के नियमावली पर ही क्लियर होगा। इसके लिए आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपको ही पता होना चाहिए सिंगल बेंच में सभी एविडेंस को देखते हुए जज साहब फैसला दिए और एलपीए अभी चल रही है, आपको भी पता होना चाहिए एलपीए चल रही है और यहाँ पे सबूत चलता है, तो एलपीए का भी रिजल्ट आएगा तो आप देख लीजिएगा। इसलिए अगर कोई कह रहा है 2018 के नियमावली में संशोधन होगा, हर चीज़ होगा और उसको गलत तरीका से वायरल कर रहा है, जिसको जो करना है करने दीजिए, ठीक है। तो उसके बहकावे में आपको नहीं आना है, गलत न्यूज़ नहीं देखना है। यही हम आपको जानकारी देने के लिए फिर से हम वीडियो बनाए और फिर से हम आपको अपडेट दिए। इसलिए जो BTSC ANM 10709 पोस्ट के जो वैकेंसी है वह 2018 के नियमावली पर क्लियर होगा और उसमें कोई संशोधन नहीं हो सकता। कोई चाह रहा है जो एलपीए हुआ है उसके बाद जो 2024 नियमावली बना है तो अब btsc कितना शक्ति दे दिया है ताकि वह जो संशोधन कर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, समझे कि नहीं। इसको नहीं समझ आ रहा है अच्छा से इसको कहिए पढ़ लेने के लिए, समझ में आ जाएगा। और ये जो वैकेंसी जिस नियमावली पर जारी किया जाता है उसी नियमावली पर क्लियर होगा। एलपीए चल रहा है, एलपीए के जब रिजल्ट आएगा तो देख लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम यही जानकारी देने वाले थे, I hope कि आप समझ गए होंगे। और अभी 10 बजे लाइव आते थे, डिटेल्स में हम आपको समझा देंगे, इसलिए आपको पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन पर सेट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। जैसे ही 10 बजे लाइव आएंगे आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। Thank you.